नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं Next9news। हम बात कर रहे हैं akhilesh yadav और op rajbhar की। साल 2022 के विधानसभा चुनाव दोनों ने साथ लड़े थे और उसके बाद जब ये गठबंधन टूटा तो Twitter वॉर, पोस्टर वॉर और अब जुबानी जंग लगातार जारी है। akhilesh yadav ने op rajbhar पर हमला बोला है, क्या कुछ कहा है उसके बारे में बात कर लेते हैं। उनकी एक ही लाइन में दो मतलब थे और जिस तरीके से उन्होंने बयान दिया है ये op rajbhar को जरूर चुभने वाला है और उसके बाद ये मा-, उसके बाद ये माना जा सकता है कि राजभर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए जरूर नजर आएंगे। क्या कुछ उन्होंने कहा है उसकी बात कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि अगर बात करी जाए तो अक-, राजभर जो है वो दूसरे दल में जाकर कंगन बजा रहे हैं, इसीलिए उनकी कोई बात अब नहीं मानेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर, अ, बात करी जाए राजभर की तो उन्होंने पॉलिटिकल बिजनेसमैन भी करार डाला, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा कि राजभर जब भी चुनाव आते हैं वो एक ना एक पार्टी जो है वो ज़रूर, अ, ज्वाइन कर लेते हैं, यानी कि समर्थन की अगर बात करी जाए तो अपना समर्थन देते हैं, लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म होते हैं पार्टी के साथ वो किनारा कर लेते हैं। तो ये माना जा सकता है कि पॉलिटिकल बिजनेसमैन जिस तरीके से akhilesh yadav ने उन्हें संज्ञा करार दी है वो एकदम सही है। लेकिन वहीं अगर बात करी जाए तो यूपी में जिस तरीके से निकाय चुनाव से पहले एक तरफ, अ, बीजेपी के साथ राजभर की नज़दीकियां नज़र आ रही हैं, अगर महाराष्ट्र की बात करी जाए तो वहीं उद्धव ठाकरे के साथ वो जाते हुए नजर आ रहे हैं और बिन पैंदे के लोटे जैसी संज्ञा भी उन्हें पहले ही दी जा चुकी है। तो बड़ा सवाल यही उठता है कि जिस तरीके से akhilesh yadav लगातार op rajbhar पर हमला करते हुए नजर आ रहे हैं, ये माना जा सकता है कि आने वाले चुनाव में अगर op rajbhar एक बड़ी जीत हासिल नहीं कर पाते हैं तो इसके बाद ऐसे तमाम आरोपों से उन्हें दो चार होना पड़ सकता है। वैसे बीजेपी के साथ जाने का फैसला कहीं ना कहीं राजभर ने इसीलिए भी लिया है क्योंकि उन्हें पता है कि akhilesh yadav भले ही चुनाव में हार जाएं, लेकिन, अ, बीजेपी जो है वो निकाय चुनाव भी जीत सकती है, लोकसभा चुनाव भी जीत सकती है और एक बड़ी पदवी जो है उन्हें दी जा सकती है। जिस तरीके से हमने देखा कि स्वा-, स्वामी मौर्य, अ, स्वामी प्रसाद मौर्य जो है वो एक वक्त पर बसपा में थे, फिर भाजपा में आए, अब कहीं ना कहीं राजनीतिक मलाई खाने के लिए फिलहाल समाजवादी पार्टी में नजर आ रहे हैं। तो इसी बड़े सवाल के साथ आपको छोड़े जा रहे हैं कि क्या op rajbhar किसी एक पार्टी के साथ लोकसभा चुनाव तक टिक पाएंगे या अलग-अलग पार्टियों के साथ अपना इसी तरीके का समर्थन और गठबंधन करते हुए नजर आते रहेंगे। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहिए Next9news। नमस्कार।